Hello friends, BPSC special Bihar सामान्य ज्ञान में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। पूरा पाषाण काल औजार मुंगेर से प्राप्त हुआ है। एक क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि पूरा पाषाण काल की औजारें बिहार में कहाँ से प्राप्त हुई है, तो आंसर होगा मुंगेर। नव पाषाण काल, नव पाषाण काल सूक्ष्म औजारें सारण और चेचर में मिली है। ऋग्वेद में बिहार के लिए कीकट शब्द का प्रयोग किया गया है, कीकट और ब्रात्य, बिहार के लिए कीकट या ब्रात्य। अंग और मगध का अथर्ववेद में अंग और मगध के बारे में जानकारी हमें मिलती है। यजुर्वेद से विदेह शब्द का जानकारी मिलती है। प्राचीन काल में कुल 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। इनमें से तीन का संबंध बिहार से था। वो तीन थे मगध, अंग और लिच्छवी गणराज्य, जिनका संबंध बिहार से था। एक क्वेश्चन बनता है कि लिच्छवी गणराज्य की राजधानी वैशाली थी। लिच्छवी गणराज्य की राजधानी वैशाली थी। और यहाँ विश्व का पहला लोकतंत्र, विश्व का पहला लोकतंत्र स्थापित था। जैन धर्म के संस्थापक, वास्तविक संस्थापक एवं 24वें तीर्थंकर महावीर का जन्म वैशाली के निकट कुंडग्राम में हुआ था। तो महावीर का जन्म कुंडग्राम में हुआ था 540 ईस्वी पूर्व। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ और माता का नाम त्रिशाला था, जो चेटक की बहन थी। और इनका निर्वाण चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व पावापुरी में हुआ था। तो जैन धर्म महावीर से संबंधित चार पांच प्रश्न यहाँ से बन जाते हैं कि इनका जन्म वैशाली के निकट कुंडग्राम में हुआ था 540 ईस्वी पूर्व। ये जैन धर्म के 24वें तीर्थंकर थे। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ, माता का नाम त्रिशाला, जो कि चेटक की बहन थी, और इनका निर्वाण चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व आधुनिक पावापुरी में हुआ था। देखिए महात्मा बुद्ध से संबंधित प्रश्न, इनका जन्म पांच ईस्वी पूर्व में लुम्बिनी में हुआ था, जो कि आज के नेपाल में पड़ता है। इनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था और इन्हें निरंजना नदी के तट पर, जिसे फल्गु नदी भी कहा जाता है, गया के पास है फल्गु नदी, इन्हें निरंजना नदी के तट पर बोधि वृक्ष, जो कि एक पीपल का वृक्ष है, पीपल के वृक्ष जिसे बोधि वृक्ष कहते हैं, बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था।
महात्मा बुद्ध का प्रथम उपदेश धर्म चक्र परिवर्तन के रूप में जाना जाता है। धर्म चक्र परिवर्तन के, और इन्होंने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था और इनका महापरिनिर्वाण यानी कि इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में कुशीनगर के निकट पावा में हुआ था। कुशीनगर के निकट और इनके गृह त्याग को महानिष्क्रमण कहा जाता है। इन्होंने गृह त्याग किया था जिसे महानिष्क्रमण कहा जाता है। आगे देखते हैं। मगध वंश पर बृहदत्त वंश, हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश तथा मौर्य वंश का शासन रहा। बिंबिसार का संबंध हर्यंक वंश से है। इसका पुत्र अजात शत्रु को पितृहंता के नाम से जाना जाता है। इन्होंने अपनी पिता को बंदी बना लिया था। उदयन उदयन जो अजात शत्रु का पुत्र और उसका उत्तराधिकारी था, पहली बार राजगृह से पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाया। मगध वंश में हर्यक वंश के बिंबिसार थे, जिनकी राजधानी राजगृह या राजगीर थी। उनका पुत्र अजात शत्रु और अजात शत्रु अजात शत्रु और अजात शत्रु का उत्तराधिकारी उदयन थे, जो कि राजगीर से पाटलिपुत्र अपनी राजधानी कर लिए थे। और पाटलिपुत्र की स्थापना भी इन्होंने ही की थी। मौर्य वंश का प्रमुख शासक चंद्रगुप्त मौर्य था, जिसने दक्कन को भी विजय प्राप्त की थी। दक्कन पे विजय प्राप्त करने का श्रेय मौर्य वंश के शासक चंद्रगुप्त मौर्य को जाता है। मौर्य काल में शिक्षा का केंद्र तक्षशिला था। मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर का दूत था। मेगास्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की, जिसमें मगध कालीन प्रशासन का वर्णन और समाज में सात वर्गों में विभक्त था, इसको बताया है। और एक प्रश्न है जो बनता है, अजात शत्रु के समय प्रथम बौद्ध संगीति राजगृह में हुई थी। राजगीर में पहला बौद्ध संगीति हुई थी, उस समय शासक अजात शत्रु थे। और कालाशोक के समय दूसरी बौद्ध संगीति वैशाली में हुई थी। अशोक को देवनाम प्रिय, प्रियदर्शी के नाम से जाना जाता है। देवनाम प्रिय प्रियदर्शी, प्रियदर्शी की उपाधि अशोक ने धारण की थी और अभिलेख जारी करने वाला पहला शासक जाना जाता है। इनके अभिलेख ब्राह्मी, प्राकृतिक, अरमाइक लिपि में जारी किए जाते थे। तेरहवें अभिलेख के अनुसार कलिंग विजय का उल्लेख मिलता है। कलिंग विजय का उल्लेख तेरहवें अभिलेख से हमें जानकारी मिलती है।
अशोक का सातवां अभिलेख सबसे छोटा है। तो सबसे छोटा अभिलेख कौन है? सातवां। और किस अभिलेख से कलिंग विजय की सूचना मिलती है? तो तेरहवें अभिलेख। अशोक को उपगुप्त ने बौद्ध धर्म की शिक्षा दी थी। आप जानते हैं कि अशोक ने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था तो बौद्ध धर्म की शिक्षा देने का श्रेय उपगुप्त को जाता है। अशोक के काल में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था पाटलिपुत्रा में, और इसकी अध्यक्षता मोगलीपुत्र तिसा ने की थी। अध्यक्ष किसके अंदर ये तीसरा बौद्ध संगीति हुआ था? तो इसकी अध्यक्षता मोगलीपुत्र तिसा ने की थी। इसका आयोजन पटना में हुआ था अशोक के शासनकाल में। पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की स्थापना की। पतंजलि इनके दरबार में रहते थे। तो पतंजलि किनके दरबार दरबार में रहते थे? पुष्यमित्र शुंग के दरबार में रहते थे। मनुस्मृति की रचना इसी काल में हुई थी। कुषाण शासक कनिष्क के समय चतुर्थ बौद्ध संगीति हुई थी। तो कनि, चौथा बौद्ध संगीति किसके समय हुई थी? कनिष्क कनिष्क किस वंश का था? कुषाण वंश का। और इसका आयोजन कश्मीर में हुआ था। कुंडलवन, जो कश्मीर में पड़ता है, कश्मीर में हुआ था। और इसकी अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी। और इस समय बौद्ध धर्म हीनयान और महायान में दो भागों में विभक्त हो गया था। गुप्त शासक कुमार गुप्त कुमार गुप्त गुप्त वंश का था, जो उन्होंने नालंदा महावीर महाविहार की स्थापना की। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना भी गुप्त वंश में हुआ था। गुप्तकालीन बुद्ध की कांस्य प्रतिमा भागलपुर के सुल्तानगंज से प्राप्त हुई है। बुद्ध की कांस्य प्रतिमा, एक क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है कि बुद्ध की कांस्य प्रतिमा कहाँ से प्राप्त हुई? तो भागलपुर से, भागलपुर के पास में सुल्तानगंज है, वहाँ से प्राप्त हुई। चीनी यात्री फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वितीय के दरबार में आया था, जो कि गुप्त वंश से थे। हेनशांग नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण की थी। पाल वंश का स्थापना गोपाल ने की थी। धर्मपाल, पाल वंश का एक बहुत ही प्रसिद्ध शासक हुआ धर्मपाल, जो विक्रमशिला महावीर भागलपुर की स्थापना की थी। उदंतपुरी और जगदल विश्वविद्यालय की स्थापना भी पाल वंश के द्वारा की गई थी। कर्नाटक वंश का स्थापना नान्यदेव और इसके अंतिम शासक हरि सिंह थे। मध्यकालीन भारत से कुछ प्रश्न देखते हैं।
बिहार में तुर्कों का सबसे महत्वपूर्ण विजय बख्तियार खिलजी की द्वारा किया गया था, उदंतपुरी, जो कि आधुनिक बिहार शरीफ के नामक से जाना जाता है। और बख्तियार खिलजी ने ही नालंदा विश्वविद्यालय को तहस नहस किया था। इल्तुतमिश बिहार में सैनिक अभियान आयोजित करने वाला और बिहार को दिल्ली के अधीन करने वाला पहला शासक था। मोहम्मद तुगलक के समय दरभंगा में एक दुर्ग और जामा मस्जिद का निर्माण कराया गया था और इसे तुगलकपुर इसका नाम रखा गया था। एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, शेरशाह ने पटना में दुर्ग बनवाया था और 1541 ईस्वी में इसे बिहार की राजधानी बनाया। 1541 ईस्वी में शेरशाह के द्वारा पटना को बिहार की राजधानी बनाया गया। पट्टा प्रथा और कबूलियत प्रथा शेरशाह के द्वारा शुरू किया गया। एक बहुत ही फ़ेमस क्वेश्चन बनता है कि शेरशाह का मकबरा कहाँ है, तो सासाराम में। पंद्रह सौ छिहत्तर पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में अकबर का बिहार और बंगाल पर पूर्ण अधिकार हो गया। पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में मुगल वंश का शासक अकबर था। एक क्वेश्चन पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का भी युद्ध हुआ था महाराणा प्रताप के साथ, जिसमें अकबर ने महाराणा प्रताप को पराजित किया था। तो पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में अकबर ने बिहार और बंगाल पर पूर्ण अधिकार किया था और मुनीम खां को यहाँ का गवर्नर बनाया। फर्रुख सियार पहला मुगल शासक था जिसका राज्याभिषेक पटना में सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था। और बिहार में सबसे अधिक लोकप्रियता फिरदौसी सिलसिले को प्राप्त हुई, जिसके श्रेष्ठ संत सरफुद्दीन याह्या मनेरी थे। तो फिरदौसी सिलसिले को बिहार में सबसे अधिक लोकप्रियता मिली। और एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सिखों के दसवें गुरु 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 गोविंद सिंह थे, जिनका जन्म पटना के पास हुआ था, पटना साहिबा में। तो इस प्रकार प्राचीन इतिहास और मध्यकालीन इतिहास से संबंधित ये वीडियो था। इसी प्रकार हम अगले वीडियो में आधुनिक इतिहास से के कुछ तथ्यों की बात करेंगे।